वेलकम दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Raja cricket prediction में। तो आज हम बात करेंगे द 100 लीग 2022 जो कि आज से स्टार्ट हो रही है, ठीक है ना। ये द 100 लीग 2022 ये दूसरा सीज़न है, इसका पहला सीज़न 2021 में करवाया था। ये इंग्लैंड की सीरीज होती है, ठीक है ना, सौ सौ बॉल की ये सीरीज होती है और बहुत मज़ेदार होती है, बहुत जैकपॉट, बहुत घोड़े, बहुत अच्छे अच्छे मैच इसमें होते हैं। तो इसका जो पहला मैच स्टार्ट होगा वो 3 अगस्त 2022 को होगा और टाइमिंग रहेगी भारतीय समय अनुसार रात को साढ़े ग्यारह बजे, 11:30। वेन्यू रहेगा द रोज वॉल और ये साउथटन में मैच होगा, ठीक है ना। तो ये तो उसका वेन्यू हो गया। अब एक बार साउथ, southern brave और welsh fire की जो playing 11 है उस पर एक बार नज़र डाल लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम चलते हैं southern brave की playing 11 की तरफ। तो जो मैंने playing 11 सेलेक्ट करी है, जो मैंने डाली है, वो ही मोस्टली खेलेगी, एक दो चेंजेस हो सकते हैं क्योंकि पहला मैच है, देख लेते हैं एक बार, ठीक है ना, किस किस को खिलाते हैं। ऐसा होता है ना कुछ प्लेयर्स अभी अपने देश के लिए खेल रहे हैं, नहीं आ पाए हैं, लेकिन मोस्टली जो मैंने टीम दी है ये टीम खेलेगी, ठीक है। तो डीकॉक ओपनिंग करेंगे पॉल स्टर्लिंग के साथ, जेम्स विंस इस टीम के कप्तान हैं। और सबसे मज़ेदार बात बता देता हूँ मैं आपको, यही लास्ट की विनर रही है, कप विनर, जो 2021 की द 100 लीग की कप विनर थी वो southern brave थी। नंबर 4 पर रहेंगे इसमें ए डेविस, इसके बाद टिम डेविड नंबर 5 पर, नंबर 7 पर रहेंगे, नंबर 6 पर रहेंगे रोस वाइटली, और नंबर 7 पर हैं क्रिस जॉर्डन, जी गार्टन, ठीक है ना, Chris Overton, Tymal Mills and J Lintott. J Lintott bowler हैं, अच्छी गेंदबाजी कराते हैं, युवा गेंदबाज हैं। तो सबसे मेन चीज़ कि इस टीम में मतलब ऑलराउंडर, बॉलिंग, बल्लेबाजी सब बहुत अच्छी है। तो ये टीम मतलब एक स्ट्रॉन्ग टीम है। मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था अपने कि southern brave, southern brave एक स्ट्रॉन्ग टीम है द 100 लीग की, ठीक है। तो मैंने जो playing 11 खेलते हैं उनके लिए जो रेड से मैंने मार्क किए हैं वो, वो की प्लेयर्स हैं जो मतलब अच्छी परफॉर्मेंस इस मैच में कर सकते हैं। अब एक बार दूसरी टीम की तरफ नज़र डाल लेते हैं। दूसरी टीम है हमारी welsh fire. इस टीम के कप्तान है बेन डुकेट, ठीक है। तो इसके जो ओपनर हैं वो रहेंगे बेंटॉन, टिम बॉन्टन और डी लियॉर्ड ओपनिंग करेंगे। दोनों बहुत धुआंधार बल्लेबाज है, बहुत तेज़ बल्लेबाजी करते हैं। नंबर 3 पर वन डाउन पर आते हैं बेन डुकेट, ये भी बहुत तेज़ खेलते हैं। नंबर 4 पर हैं जी फिलिप्स, नंबर 5 पर हैं एल डी फ्लोपी। यानी इस टीम में ताबड़तोड़ बल्लेबाजों की भरमार है। ये बस यही है कि अगर ये एक ओवर खेल गए तो 16-17 रन हर बल्लेबाज मारने वाला है। नंबर 6 पर हैं जैकब कोप्स, ये ऑलराउंडर हैं। फिर है बैरस्टो, यानी टोटल 7 बल्लेबाज इस टीम में हैं। अब देखो बैरस्टो इस टीम में पहली बार आए हैं, तो अभी जगह को लेकर थोड़ा सा है कि हाँ ये कहाँ खेलेंगे, ये नीचे भी खेल लेते हैं, ऊपर भी खेल लेते हैं, तो पूरे पूरे चांसेस हैं कि बेंटन के साथ ये ओपनिंग करेंगे। नंबर छः, नंबर सात आठ पर हैं रियान हिंगिस, बहुत अच्छे बॉलर हैं, ठीक है ना। कायस अहमद बहुत अच्छे गेंदबाज हैं।
और एल फ्लेचर और एम मिलनेस। ये टोटल मतलब चार गेंदबाज और सात बल्लेबाजों की ये टीम है। ये टीम भी बहुत मजबूत है। तो ये नहीं कह सकते कि जो मुकाबला ये होने वाला है तीन तारीख को पहला मुकाबला कि किसी भी एक पक्ष में जा सकता है। इस बार इन लोगों ने बहुत अच्छा किया है द 100 में कि दोनों ही टीमों को, यानी आठ टीमें हैं, आठ टीमों को बहुत संतुलित तरीके से बनाया है कि कोई भी टीम बहुत ज़्यादा कमज़ोर नहीं है, सब टीम एक दूसरे को फाइट देने वाली टीमें हैं, ठीक है ना। इस टीम में भी आप देख लो आपके सामने playing 11, एक से एक धाकड़ बल्लेबाज बॉलर सब अच्छा है एकदम, ठीक है। तो इसमें मैंने जो हाईलाइट किए हैं रेड कलर से, ये आपके की प्लेयर्स हैं, की प्लेयर्स जो मतलब अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं। अब की प्लेयर्स मैं किस लिए बताता हूँ, एक तो आपको पता चल जाता है कि कौन-कौन से बल्लेबाज अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं। दूसरा जो DREAM11 वगैरह अपनी बनाते हैं टीम, बहुत सारी फैंटेसी खेलते हैं, तो उसमें भी वो इन दोनों टीमों के हमारे जो की प्लेयर्स हैं इन्हें मिलाकर अपनी एक मजबूत टीम तैयार कर लेते हैं, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं थोड़ा सा PITCH REPORT की तरफ कि द रोज बॉल, तो वो pitch report the Rose Bowl Southampton, जो हमारी ये PITCH REPORT है रोज बॉल की, ये मतलब ये भी नहीं कह सकते कि हाँ बहुत ज़्यादा मतलब कि चेस को सपोर्ट करती है, अभी तक इसके आंकड़े अलग ही कहते हैं। तो जो मैंने अभी आपके सामने दिखा रहा हूँ उसमें आपकी स्क्रीन पर है, ये इसमें लीग मैचेस का है, ये इंटरनेशनल मैच का नहीं है। इंटरनेशनल मैच तो आठ ही खेले गए हैं इस ग्राउंड पर अभी, तो उसका तो मैं इतना बड़ा रिकॉर्ड तो दे नहीं सकता आपको कि टी ट्वेंटी का अलग बना कर दूँ और लीग का अलग दूँ। तो अभी तक टी ट्वेंटी मैच इसमें खेले गए हैं उनसठ, यानी 59 मैच खेले गए हैं, जिसमें पहले बैटिंग करने वाली टीम ने 40 बार मैच जीते हैं और बैटिंग सेकंड करने वाली जो चेस करने वाली है वो 18 बार जीती है, एक मैच टाई रहा है इनका, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि जो फर्स्ट बैट टीम होती है उसके जीतने के चांसेस कह सकते हैं कि थोड़े ज़्यादा रहते हैं इस ग्राउंड पर, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि जो पहले खेलेगी वही जीत लेगी, मतलब एक रिकॉर्ड ये कहता है। एवरेज स्कोर फर्स्ट इनिंग का है एक सौ चौंसठ रन और हाईएस्ट स्कोर हैम्पशायर ने बनाया था 221 रन, ठीक है ना, टी ट्वेंटी ब्लास्ट में तीन विकेट के नुकसान पर। इस ग्राउंड का सबसे हाईएस्ट 221 है, लेकिन ये 20 ओवर का है, यानी 120 गेंदें फेंकी जाती हैं। अब जो मैच होगा ये द 100, इसमें 100-100 बॉल की एक एक पारी 100-100 बॉल की होगी, तो बहुत मज़ेदार होगी। लोएस्ट स्कोर इसमें ग्लैम मॉर्गन का है जो सतासी रन पर ऑल आउट हो गई थी 10 विकेट पर, इसी साल हुई थी, आपने देखा होगा, ठीक है। तो अब बात करते हैं हेड टू हेड मुकाबलों की। देखो welsh fire और southern brave ने अभी तक टोटल दो मुकाबले खेले हैं, अभी दो ही मुकाबले खेले हैं क्योंकि पिछली बार हर टीम एक दूसरे से दो दो बार खेली थी। अब ये टीमें आमने सामने सिर्फ दो बार आई हैं, जिसमें एक बार welsh fire ने मुकाबला जीता है, एक बार southern brave ने जीता है, ठीक है ना, दोनों, यानी कि मुकाबला 50-50 का है एक तरीके से, मतलब बहुत अच्छा मैच होने वाला है। ये नहीं कह सकते कि एक टीम कोई भी जीत जाएगी।
अब एक बार देख लेते हैं कि winning percentage according to me क्या कहते हैं, हु विल विन, कौन जीतेगा। देखो ये कहना तो बहुत मुश्किल है अभी मैच से पहले कि भाई कौन जीतेगा, ठीक है ना, क्योंकि टॉस बहुत चीज़ें मैटर करता है, पिच देखनी पड़ती है किस तरीके से चल रही है, कौन कौन सी playing 11 है, वीडियो आपको पता है कि एक दिन पहले बनाई जाती है आपके लिए, ठीक है ना। तो according to me southern brave के चांसेस रहेंगे 55%। 55% मैं इसलिए दे रहा हूँ 5% एक्स्ट्रा इस टीम को, क्योंकि ये टीम बहुत संतुलित है और लास्ट टीम की ये कप विनर रही है, मतलब लास्ट सीजन की, ठीक है। तो अच्छी परफॉर्मेंस, मतलब अच्छी फॉर्म में है इसके बल्लेबाज भी। और welsh fire के जो चांसेस रहेंगे वो 45% रहेंगे। तो आपको दिख रहा है ज़्यादा कोई अंतर नहीं है, ठीक है, परसेंटेज में भी अकॉर्डिंग टू मी की 55 southern brave जीत रही है, welsh fire जीत रही है 45%। तो दोनों ही टीमें मतलब एक मज़ेदार मुकाबला आपको देखने को मिलेगा। मैं जो थोड़ा सा फेवर दे रहा हूँ southern brave को, वो दे रहा हूँ उसके लास्ट कप विनर के आधार पर, और उसकी टीम थोड़ी सी इसके मुकाबले कह सकते हैं स्ट्रॉन्ग है, ठीक है ना, इनफॉर्म बल्लेबाज ज़्यादा हैं। और मेरे भाइयों, तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो चैनल को SUBSCRIBE कर लो, नई वीडियो के लिए बेल आइकन को ऑन कर लो, जिससे कि अब डेली वीडियो आपको मिलेंगी, ठीक है ना, डेली प्रेडिक्शन की, तो वो आपको notification आता रहेगा। विनिंग टीम और टेलीग्राम, विनिंग टीम जो मिलेगी हमारी वो टेलीग्राम पर मिलती है और Whatsapp पर मिलती है। तो सबसे ज़रूरी चीज़ जो Whatsapp नंबर है eight four four seven nine three five three nine seven, चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे, इस नंबर को स्क्रीनशॉट ले लो, सेव कर लो, ये आपके बहुत काम आने वाला है। कोई भी चीज़ समझ में ना आए डायरेक्टली आप नंबर सेव कर कर हमें Whatsapp कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर आप वहां जाकर ज्वाइन कर लीजिए। किसी भाई को ज्वाइन करने में दिक्कत हो रही है तो डायरेक्टली आप हमें Whatsapp पर मैसेज कर सकते हैं कि राजा भाई हमसे ज्वाइन नहीं हो पा रहा है, हम आपको Whatsapp पर टेलीग्राम का लिंक शेयर कर देंगे, वहां से आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।